हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Electronic Study यूट्यूब चैनल में। तो आज हम आपके लिए क्षेत्रफल और आयतन की क्लास लेके आए हैं। तो उसमें सबसे पहले हम बात करेंगे आयत की। तो आयत जो आपका होता है, ऐसी ऐसी मतलब ये कोई किसी चतुर्भुज की आपकी जो है आमने सामने की भुजाएँ समान हो। जैसे कि यहाँ पर बात की जाए तो ये भुजा और ये भुजा सब बराबर है आपकी, और ये भुजा और ये भुजा आपकी बराबर है, तो और सभी भुजाएँ जो हैं आपके वो 90 डिग्री के कोण पे काटती हूँ। तो यहाँ देखेंगे ये सब आपकी 90 डिग्री है, तो ये आपकी हो गई आयत। ऐसी आकृति अगर आपको मिले तो वो आपकी आयत होगी जिसमें आमने सामने की भुजाएं बराबर हो और सभी भुजाएं आपको एक दूसरे को 90 डिग्री की कोण पे काटती हूँ। इसके बाद बात करें जैसे इसमें फॉर्मूले की, तो यहाँ पर तीन चार फॉर्मूले हैं जो कि आपको याद रखने हैं हमेशा। आयतन, आयत है यहाँ, आयतन गलती से लिख गया है यहाँ, तो यहाँ आयत का परिमाप का आपका फॉर्मूला होगा। परिमाप वो होता है किसी भी चीज़ का कि उसमें पूरी सब चीज़ें जितनी भुजाएं हों वो सब इंक्लूड हों। तो यहाँ आप देखेंगे तो यहाँ लंबाई ये हो गई, ये चौड़ाई हो गई, ये लंबाई ये चौड़ाई, मतलब दो लंबाई और दो चौड़ाई, तो ये मिलके आपका हो गया टू इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई। इसके बाद बात करेंगे आयत के क्षेत्रफल की, तो आयत का क्षेत्रफल आपका होता है लंबाई गुणे चौड़ाई, और आयत का विकर्ण होता है आपका अंडर रूट लंबाई का स्क्वायर प्लस चौड़ाई का स्क्वायर। अगर हमसे पूछे कि कमरे के चारों दीवारों का क्षेत्रफल, तो उसमें हम फार्मूला लगाएंगे टू इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई इंटू ऊंचाई, इसमें ऊंचाई भी आपकी इंक्लूड हो जाती है। इसके बाद बात करेंगे जैसे इसको हम क्वेश्चंस के माध्यम से समझाएं तो उस क्वेश्चन जैसे इसी टाइप के आते हैं आपके क्वेश्चन कि हमको दिया रहता है कि एक आयताकार भूखंड की लंबाई और चौड़ाई क्रमशः बारह मीटर और पाँच मीटर है, तो भूखंड का क्षेत्रफल तथा इसके विकर्ण की लंबाई एवं परिमाप ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर हमसे क्षेत्रफल और विकर्ण और परिमाप पूछा है। तो हम सबसे पहले हमको तो पता है कि भूखंड का जो क्षेत्रफल होता है, मतलब भूखंड आपका दिया हुआ है आयताकार, तो हम यहाँ पर आयत के क्षेत्रफल का फॉर्मूला लगाएंगे। तो आयत का क्षेत्रफल आपका अभी हमने फॉर्मूला बताया कि आपका होता है लंबाई गुणे चौड़ाई। तो यहाँ हम भूखंड का क्षेत्रफल लिखेंगे लंबाई गुणे चौड़ाई। लंबाई आपकी दी हुई है बारह मीटर और चौड़ाई दी हुई है पाँच मीटर, तो ये आपका हो गया बारह गुणे पाँच मतलब बारह पंचे साठ मीटर स्क्वायर। एक आपकी ये हो गई बारह मीटर, मीटर इंटू मीटर करेंगे तो ये आपका हो जाएगा मीटर स्क्वायर, और आपका जो क्षेत्रफल होता है वो वर्ग में होता है, तो यहाँ पर वर्ग मीटर हो जाएगा। भूखंड का क्षेत्र विकर्ण निकालेंगे हम, तो भूखंड का विकर्ण जो आपका फॉर्मूला बनेगा वो बनेगा अंडर रूट लंबाई का स्क्वायर प्लस चौड़ाई का स्क्वायर। तो यहाँ पर लंबाई आपको दी हुई है बारह और चौड़ाई दी हुई है पाँच, तो ये आपका हो गया अंडर रूट बारह का स्क्वायर प्लस पाँच का स्क्वायर। तो बारह का स्क्वायर आपका हो जाएगा वन फोर्टी फोर और पाँच का स्क्वायर हो जाएगा पच्चीस। तो एक सौ चौवालीस में पच्चीस ऐड करेंगे तो आपका आ जाएगा एक सौ उनहत्तर। तो एक सौ उनहत्तर का जब वर्गमूल करेंगे तो आपका तेरह मीटर आ जाएगा। मतलब भूखंड का क्षेत्रफल आपका साठ है, साठ वर्ग मीटर, और भूखंड का विकर्ण आपका निकल के आया तेरह मीटर। अगर हम भूखंड का परिमाप निकालें तो परिमाप का फॉर्मूला होता है आपका टू इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई। तो यहाँ हम लंबाई रखेंगे बारह और चौड़ाई रखेंगे पाँच, तो यहाँ हो गया टू इंटू बारह प्लस पाँच, फिर दो को गुणा करेंगे सत्रह से तो आपका चौंतीस आ जाएगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर आपके तीन है, तीन चीज़ें पूछी थी हमसे, क्षेत्रफल, विकर्ण और परिमाप। तो क्षेत्रफल आपका आ गया साठ वर्ग मीटर, विकर्ण आ गया तेरह मीटर और परिमाप आपका आ गया चौंतीस मीटर। इसके बाद बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि एक आयताकार खेत की लंबाई और चौड़ाई में तीन अनुपात दो का अनुपात है, यदि खेत का परिमाप सौ मीटर हो तो उसकी लंबाई ज्ञात कीजिए। तो यहाँ हमसे रेशियो में दिया हुआ है लंबाई और चौड़ाई का, तो हम मानेंगे कि हमारी जो लंबाई है वो तीन एक्स है और चौड़ाई दो एक्स है। तो यहाँ हमको दिया हुआ है कि परिमाप जो है वो आपका सौ मीटर दिया है, तो यहाँ परिमाप दिया हुआ है सौ मीटर, तो हम परिमाप का फॉर्मूला लिखेंगे तो होता है टू इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई। तो यहाँ हम रखेंगे तो लंबाई आपने मान रखी है थ्री एक्स और चौड़ाई मान रखी है टू एक्स, तो ये आपका हो गया two into three x plus two x is equal to hundred. दो तीन एक्स और दो एक्स मिलके आपका पाँच एक्स हो जाएगा, तो पाँच एक्स बराबर सौ बटे में इधर ये दो आ जाएगा तो ये बटे दो हो जाएगा। दो से काटेंगे सौ को तो ये आपका पचास हो जाएगा, मतलब पाँच एक्स बराबर पचास, तो ये एक्स बराबर यहाँ से आपकी वैल्यू निकल के आएगी दस। तो ये आपका हो गया दस, एक्स बराबर दस है, तो हमसे लंबाई पूछा है, तो लंबाई हमने थ्री एक्स मानी थी तो तीन गुणे दस हो जाएगा, मतलब कि तीस मीटर। तो इस क्वेश्चन में आपकी जो लंबाई निकल के आएगी वो आपकी हो जाएगी तीस मीटर। इसके बाद बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि एक आयत की लंबाई और चौड़ाई क्रमशः दस सेंटीमीटर तथा आठ सेंटीमीटर है, आयत का क्षेत्रफल कितना होगा। तो यहाँ हमको यहाँ पर लंबाई और चौड़ाई दी हुई है, लंबाई आपकी दी हुई है दस सेंटीमीटर और चौड़ाई दी है आठ सेंटीमीटर, और हमको ज्ञात करना है क्षेत्रफल। तो हम लंबाई, क्षेत्रफल का फॉर्मूला आपका होता है लंबाई गुणे चौड़ाई, तो यहाँ आपका हो जाएगा दस गुणे आठ, लंबाई क्योंकि आपकी दस दी हुई है, चौड़ाई आठ दी है, तो ये आपका हो गया दस गुणे आठ, दस को आठ से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आ जाएगा अस्सी वर्ग मीटर। आप इसमें इसका ध्यान रखिएगा कि जो आपकी ये होती है यूनिट, वो आपकी सेम होनी चाहिए। कभी कभी क्वेश्चन में आंसर सेम मतलब ऑप्शन में सेम दिए रहते हैं, बस उनकी यूनिट में डिजिट होता है। फॉर एग्जांपल यहाँ अस्सी सेंटीमीटर स्क्वायर आपका आंसर है और एक ऑप्शन ऐसा भी आ जाए जिसमें केवल अस्सी सेंटीमीटर दिया हो, तो आप इन सब चीज़ों का भी ध्यान रखिएगा। इसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि एक आयत का विकर्ण 25 सेंटीमीटर तथा लंबाई 20 सेंटीमीटर है, आयत का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पे हमको लंबाई, विकर्ण और लंबाई दी हुई है और हमसे क्षेत्रफल पूछा है। तो हम पहले लिखेंगे कि विकर्ण का स्क्वायर आपका फॉर्मूला होता है, मतलब विकर्ण का आपका होता है फॉर्मूला विकर्ण बराबर under root L square plus B square, लंबाई का स्क्वायर प्लस चौड़ाई का स्क्वायर। तो हमने ये अंडर रूट हटाया, इधर इस, इसको स्क्वायर लगा दिया, तो ये आपका होगा विकर्ण का स्क्वायर बराबर लंबाई का स्क्वायर प्लस चौड़ाई का स्क्वायर। तो इधर से आपका हो जाएगा, यहाँ आपको लम, यहाँ आपको लंबाई दी हुई है बीस, तो बीस का स्क्वायर हो जाएगा मतलब चार सौ आ जाएगा। और उसके बाद चौड़ाई हम यहाँ ज्ञात करेंगे, क्योंकि हमको क्षेत्रफल निकालना है तो मतलब हमको चौड़ाई की ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ हम चौड़ाई निकालेंगे, विकर्ण का स्क्वायर यहाँ पर आपका पच्चीस का हो जाएगा स्क्वायर, मतलब छः सौ पच्चीस हो जाएगा। तो छः सौ पच्चीस में चार सौ घटाएंगे तो आपका दो सौ पच्चीस आ जाएगा। तो बी बराबर आपका आ जाएगा पंद्रह, बी स्क्वायर बराबर पंद्रह का स्क्वायर हो जाएगा, स्क्वायर से स्क्वायर कैंसिल आउट हो जाएगा, तो बी बराबर आपका पंद्रह निकल के आएगा। मतलब जो आपकी चौड़ाई निकल के आएगी वो आपकी पंद्रह सेंटीमीटर हो जाएगी। उसके बाद हम इसमें क्षेत्रफल का फॉर्मूला लगाएंगे, तो आयत का क्षेत्रफल होता है लंबाई गुणे चौड़ाई, मतलब एल इंटू बी। तो एल इज इक्वल टू आपका यहाँ पर बीस सेंटीमीटर दिया है तो बीस हो गया, गुणे बी आपने पंद्रह निकाला तो ये पंद्रह हो गया, बीस को पंद्रह से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका तीन सौ वर्ग सेंटीमीटर हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन में आपका जो आयत का क्षेत्रफल निकल गया है वो तीन सौ सेंटीमीटर आएगा। आई होप आपको ये क्लास अच्छी लगी हो, आई मीन हेल्पफुल होगी आप लोगों के लिए। थोड़ी सी तबीयत नासाज है, दैट्स वाई थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रही है। Okay, thank you.